नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel. आज बनाएंगे soya biryani. ये बिरयानी बहुत जल्दी बन जाता है और खाने में भी बहुत टेस्टी बनता है। तो चलिए रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैं इधर 300 ग्राम soyabean ले लिया हूँ। इसको गर्म पानी दे के आधा घंटे के लिए मुझे भिगो के रखना है। उसके अंदर डाल दिया 1 टीस्पून के करीब नमक। नमक देने के बाद गर्म पानी के अंदर इस soyabean को अच्छे से मिक्स कर रही हूँ कि नमक soyabean के अंदर आ जाए। और इसको ढक के आधा घंटा तक रेस्ट में रख देंगे। इसमें क्या होगा, soyabean जो पहले से देखिए फूल गया है और soyabean जब थोड़ा ठंडा हो जाएगा, इसका पानी जो इसके अंदर रह गया उसको निचोड़ के एक अलग बर्तन में हम इस soyabean को ले लेंगे। और एक बात याद रखनी है, soyabean के अंदर पानी नहीं रहना चाहिए। इसके बाद इधर मैं ले लिया हूँ 100 ग्राम दही। तो दही को मैं पहले से फेंट के रखी थी और उसके बाद दे दिया 1 टीस्पून Biryani masala, आधा टीस्पून दे दिया red chilli powder, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर दे दिया इसके अंदर और दिया 1 टीस्पून dhaniya powder और आधा टीस्पून दे देंगे garam masala powder. सारा Ingredients को हाथों से ही मैं अच्छे से इस soyabean के अंदर मिक्स कर दूंगी और दे दिया 1 टीस्पून के करीब salt. तो अच्छे से मिक्स कर दिया और ये जितना अच्छा मिक्स्ड होगा और इसको मिक्स करके मैं आधा घंटे के लिए रेस्ट में रख दूंगी। इसमें क्या होगा, मसाला एकदम अच्छे से घुल मिल जाएगा। इसके बाद मैं 3 मीडियम साइज़ का प्याज ले लिया हूँ, इसको रफली चॉप कर लिया, थोड़ा सा dhaniya patta, थोड़ा सा pudina patta, 2 हरा मिर्च। इसके बाद गैस ओवन में कढ़ाई बिठा दी, इसके अंदर डाल दिया 4 टीस्पून के करीब रिफाइंड ऑयल। तेल गर्म होने के बाद दे दी इसके अंदर 2 तेजपत्ता, 1 सूखा लाल मिर्च, 4 दालचीनी और 4 से 5 छोटा इलायची। इसमें थोड़ा 2-3 सेकंड के लिए मसाला को रखने के बाद जो प्याज में रफली चॉप करके रखी थी उस प्याज को इस तेल के अंदर डाल दिया। तो इस प्याज को लो टू मीडियम फ्लेम में मुझे 10 मिनट तक एकदम अच्छे से फ्राई करना है। प्याज का कलर जब गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तो तब तक मुझे इसको फ्राई करना है प्याज को। तो देखिए मैं आलू ले लिया हूँ, आलू को ऐसा क्यूब टाइप काट लिया हूँ और इधर देखिए मेरा जो प्याज है वो गोल्डन ब्राउन एकदम अच्छे से फ्राई हो चुका है। और इसी प्याज के अंदर मैं जो आलू है आलू के इसके अंदर डाल दूंगी और इस आलू को भी इस प्याज के साथ अच्छे से फ्राई करना है। और एक बात याद रखना है, इस आलू को हाई फ्लेम में नहीं पकाना है, एकदम लो टू मीडियम फ्लेम में पकाना है। इसमें क्या होगा, प्याज भी नहीं जलेगा, आलू भी अच्छे से फ्राई हो जाएगा। और इसके अंदर डाल दे उसी टाइम 1 टीस्पून के करीब turmeric powder, मतलब हल्दी पाउडर। और हल्दी पाउडर देने के बाद भी इसको अच्छे से मैं फ्राई कर रही हूँ। दूसरी तरफ बिरयानी का राइस बनाने के लिए मैं पानी बिठा दिया गर्म करने के लिए और कुछ खड़ा मसाला ले लिया। ले लिया आधा टीस्पून साजीरा, 3 दालचीनी, 1 तेज़पत्ता, 4 छोटे इलायची, और कुछ ले लिए जावित्री का फूल और दो से तीन लौंग और एक बड़ा इलायची। सारे मसालों को इस पानी के अंदर डाल के दे दिया वन से दो टीस्पून के करीब नमक, क्योंकि ये नमक देना बहुत ज़रूरी है राइस पकाने के लिए। और सारे मसालों को इस पानी के अंदर अच्छे से मैं मिला दे रही हूँ और दे दिए ऊपर से थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल। इसमें क्या होता है, चावल जो थोड़ा खिला खिला होता है। और इधर देखिए आलू के साथ जो मेरा प्याज था वो अच्छे से फ्राई हो चुका है, थोड़ा लाल लाल हो चुका है। और इसके बाद हम दे देंगे जो मसाला देके मैं soyabean को मिक्स करके रखी थी आधा घंटा पहले, उसको डाल दिया और दे दिया उसी बर्तन में जो मसाला रह गया था उसके अंदर थोड़ा सा पानी डाल के मैं इसके अंदर डाल रही हूँ। तो सारे मसाले के साथ आलू के साथ इस soyabean को हम ढक के पकाएंगे। इसको पकाने में 10 से 15 मिनट तक टाइम लगेगा। और इधर देखिए मैं Basmati rice ले लिया हूँ। इसको मैं आधा घंटा पहले पानी के अंदर भिगो के धो के भिगो के रखी थी। और इधर जब मसाला के अंदर पानी में उबाल आना शुरू हो गया तो राइस देके राइस को भी अच्छे से मैं मिक्स कर रही हूँ। इसको ज़्यादा देर तक मुझे इस राइस को पकाना नहीं है, Basmati rice बहुत जल्दी पक जाता है। तो 10 से 12 मिनट या 15 मिनट तक इसको हम कुक करेंगे और इसको पूरा कुक नहीं करेंगे, 80% तक हम इसको बॉईल कर लेंगे। और इधर देखिए ये मेरा soyabean जो है वो धीरे धीरे पक रहा है, मसाला का कलर भी थोड़ा थोड़ा करके चेंज हो रहा है। और मसाले के साथ अच्छे से पकने के बाद ही हम इस soyabean को अलग करेंगे। तो देखिए मेरा soyabean जो है रेडी हो चुका है। मैं थोड़ा ऊपर से फ्रेश जो धनिया है वो अच्छे से उसके ऊपर डाल रही हूँ। और इस जो मसाला वाला जो soyabean है आलू के साथ मैं बिरयानी बनाने के लिए एक बड़ा सा डेचकी ले लिया हूँ, उसके अंदर इस soyabean को डाल दिया। और इधर देखिए मेरा राइस जो है वो 80% तक करीबन पक चुका है। और ये जो है इस राइस को मैं एक छन्नी की मदद से ऐसा करके उठा के और थोड़ा सा इसका जो पानी है राइस का वो थोड़ा निकाल के इसके अंदर बिरयानी बनाने के लिए इस soyabean के अंदर डाल रही हूँ। ऐसा करके पूरा राइस जो है मैं पूरा सा एकदम फैला दूंगी। तो देखिए एकदम अच्छे सा राइस जो है एकदम खिला खिला बनाए। और इधर मैं कुछ मसाला ले लिया हूँ, ले लिया थोड़ा सा दूध ले लिया, आधा एक कप के करीब ले लिया मीठा इतर, थोड़ा कलर ले लिया येलो और ऑरेंज, और ले लिया केवड़ा वाटर, रोज़ वाटर, biryani masala और थोड़ा सा काला जो मिर्च होता है मतलब ब्लैक पेपर वो भी ले लिया। मैं दूध के अंदर थोड़ा सा ब्लैक पेपर डाल दिया। बस इसको अच्छे से हम मिला के इस चावल के ऊपर हम अच्छे से फैला देंगे। इसमें बहुत अच्छा होता है दूध दे के बनाने से बहुत अच्छे फ्लेवर आता है। थोड़ा सा दे दी येलो फूड कलर इसके अंदर दे दिया और देंगे थोड़ा सा ऑरेंज फ्रूट कलर। आप लोग चाहें तो बिरयानी में कलर दे सकते हैं या नहीं भी दे सकते। देने से एक अच्छा लगता है देखने में और खाने के टाइम में भी एक रेस्टोरेंट जैसा फीलिंग्स रहता है, उसीलिए मैंने दिया। तो इसके बाद दे दिया थोड़ा सा मीठा इतर। मीठा इतर एकदम कम देना होता है, एकदम तीन से दो से तीन ड्रॉप इसके अंदर देंगे, क्योंकि ज़्यादा देने से ज़्यादा फ्लेवर हो जाएगा तब अच्छा नहीं लगेगा खाने में। और दे दिया biryani masala. मैं वन टीस्पून के करीब एक biryani masala इसके ऊपर डाल रही हूँ और दे रही हूँ rose water. Rose water two teaspoon के करीब मैं दे रही हूँ इसके अंदर और केवड़ा वाटर भी टू टीस्पून दूंगी। ज़्यादा आप लोग मत दीजिए वाटर, मतलब रोज़ वाटर या केवड़ा वाटर, इसमें क्या होगा फ्लेवर ज़्यादा हो जाएगा तो अच्छा नहीं लगता है। थोड़ा कम फ्लेवर रहेगा, उसमें महक भी आता है, खाने को भी बहुत अच्छा लगता है। और लास्ट में इसके अंदर थोड़ा सा dhaniya patta, थोड़ा सा pudina patta अच्छे से दे के मैं फॉयल दे के अच्छे से इसको दम में बिठा दूंगी। तो इसके लिए मैं फॉयल ले लिया हूँ। फॉयल को अच्छे से चारों तरफ से इसको कोट करके लगा रही हूँ, जिसका अंदर का जो दम देने के बाद जिस महक है वो बाहर ना निकल आए। और एक गैस ओवन में मैं एक तवा बिठा दिया, उसके ऊपर देचकी को बिठा के पहले पाँच मिनट थोड़ा हाई फ्लेम में पकाना है, उसके बाद बाकी का दस मिनट एकदम लो फ्लेम में इसको पकाना है। याद रखना है हाई फ्लेम में मत पकाइए, नहीं तो नीचे से जल जाएगा। उसके बाद देखिए मेरा बिरयानी जो है एकदम रेडी हो चुका है। देखिए कितना सुंदर और कितना अच्छा महक भी आ रहा है। और देखिए एकदम राइस जो है एकदम खिला खिला है और राइस भी अच्छे से पक चुका है। और ये देखिए soyabean आलू एकदम अच्छे से हुआ है और देखने में देखिए कितना सुंदर लग रहा है और खाने में भी बहुत बहुत टेस्टी बनता है। तो दोस्तों आप लोग घर में ज़रूर एक बार ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आप लोगों को कैसा लगा। अगर अच्छा लगता है मेरा ये रेसिपी, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बहुत बहुत शेयर कर दीजिए। फिर मिलेंगे एक नया रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।